हेलो मेरे नौजवान साथियों, आज मैं Macavity: The Mystery Cat का M.C.Q करने वाला हूं। यह chapter Bihar board twelfth English rainbow part 2 poetry section का लेसन 7 है। इसे लिखा है इंग्लिश के एक महान कवि टी एस इलियट ने। इनका पूरा नाम है थॉमस स्ट्रेंस इलियट। तो M.C.Q पर जाने से पहले टी एस इलियट के जीवन से थोड़ा सा परिचित हो लेते हैं, जो Objective Questions के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बर्न 26 सितंबर 1888, टी एस इलियट का जन्म 26 सितंबर 1888 ईस्वी को हुआ था और इनका जन्म यूएसए यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में हुआ था, लेकिन बाद में चल करके ये इंग्लैंड में जाकर सेटल हो गए, इंग्लैंड में ही ये बस गए। डाइड, इनकी मृत्यु 4 जनवरी 1965 ईस्वी को हुई थी। अवार्ड, इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था फॉर लिटरेचर, साहित्य के लिए, इन 1948, 1948 ईस्वी में, यानी 1948 ईस्वी में टी एस इलियट को नोबेल प्राइज से नवाजा गया था और वह भी साहित्य के क्षेत्र में। लिटरेचर मीन्स होता है साहित्य। Best poem, T S Eliot के द्वारा लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण कविताएं हैं, जिनमें से दिया गया है कुछ का नाम यहाँ पे, the Waste Land, Ash Wednesday and Four Quarters, ये टी एस इलियट की महत्वपूर्ण कविताएं हैं। चलिए आते हैं M.C.Q पर। Macavity the mystery cat M.C.Q। Question number 1, Macavity the mystery cat has been written by dot dot dot. Macavity the mystery cat यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसके लेखक हैं टी एस इलियट। तो इसका सही ऑप्शन होगा A, T S Eliot. Question number 2, T S Eliot was born in dot dot dot. T S Eliot का जन्म हुआ था कहाँ पे? तो टी एस इलियट का जन्म हुआ था यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका अर्थात अमेरिका में। तो इसका सही ऑप्शन होगा B, America. Question number 3, T S Eliot belong to dot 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 poet. T S Eliot किस सदी के कवि हैं? तो टी एस इलियट ये 20वीं सदी के कवि हैं, अर्थात इसका सही ऑप्शन होगा सी, ट्वेंटीथ सेंचुरी।
Question number 4, who was awarded by Nobel Prize in 1948? 1948 ईस्वी में किसे नोबेल प्राइज से नवाजा गया था? तो 1948 ईस्वी में टी एस इलियट को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था, अर्थात इसका सही ऑप्शन होगा D, T S Eliot. Question number 5, the criminal in this poem is dot dot dot. इस पोएम में यानी Macavity:The Mystery Cat नामक पोएम में क्रिमिनल किसे बताया गया है? तो कवि ने मैकाविटी को क्रिमिनल बताया है, अतः इसका सही ऑप्शन होगा A Macavity. Question number 6, Macavity is full of dot dot dot. Macavity भरा हुआ है किन चीज़ों से? तो मैकाविटी भरा हुआ है मतलब मैकाविटी बिल्ली है, उसके पास कौन से गुण भरे हुए हैं? ए में happiness, B sadness, happiness means होता है खुशियाँ, बी सैडनेस दुख या उदासीता, सी सेल्फिनेस। तो मैकाविटी सेल्फिनेस है, वह स्वार्थी है, सेल्फिनेस का मतलब स्वार्थी, वह बिल्ली जो है वह स्वार्थी है, अतः इसका सही ऑप्शन होगा सी सेल्फिनेस। यह क्वेश्चन 2018 एग्जाम में आया हुआ है। Question number 7, the Waste Land has been composed by dot dot dot. एक कविता का नाम बताया गया है जिस कविता का नाम है the Wasteland. तो the Wasteland किसके द्वारा कंपोज किया गया है? इसके लेखक हैं टी एस इलियट। तो इसका सही ऑप्शन होगा ए टी एस इलियट। यह क्वेश्चन भी 2019 के एग्जाम में आया हुआ है। Question number 8, Mangzuria and Girdlebone are dot dot dot. Mangzuria और गिर्डलबोन क्या हैं? तो कवि के अनुसार मंगजोरिया और गिर्डलबोन ये दो बिल्लियां ही हैं, इसका जिक्र अपने कविता में कवि ने किया है, अतः इसका सही ऑप्शन होगा बी कैट्स, ये दो बिल्लियों का ही नाम है। Question number 9, Macavity is called dot dot dot. Macavity को कहा जाता है क्या? ए में दिया गया है the exposed paw, B the mysterious paw, C the hidden paw, D the naughty paw. तो मैकाविटी को हिडन पाव कहा गया है। हिडन पाव मतलब वह बिल्ली जो अपने कदमों को दबा दबा के चुपके से आती है, तो उस बिल्ली को कहा गया हिडन पाव, अतः इसका सही ऑप्शन होगा C the hidden paw. Question number 10, the best work of the poet is dot dot dot. निम्नलिखित चार ऑप्शनों में से टी एस इलियट की सबसे बेस्ट, सबसे महत्वपूर्ण रचना क्या है? तो ए में दिया है the Waste Land, B Ash Wednesday, C Four Quartets. तो ये तीनों की तीनों कवि टी एस इलियट की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, अतः इसका सही ऑप्शन होगा D all.
Question number 11, Macavity head is highly dot dot dot. Macavity का हेड यानी मैकाविटी का जो सर है वह किस प्रकार का है? तो मैकाविटी का सर गुंबदाकार है। गुंबदाकार मतलब जो मंदिर का गुंबद होता है गोल, उसी तरीके से उस मैकाविटी का सर है, कवि ने ऐसा बताया है। तो गुंबदाकार का अंग्रेजी होता है डोमेड, तो इसका सही ऑप्शन होगा A domed. Macavity head is highly domed. Question number 12, Macavity has taken from his collection. Macavity जो चैप्टर है यह कहाँ से लिया गया है? तो मैकाविटी जो चैप्टर है इसे लिया गया है टी एस इलियट के द्वारा रचित old possums book of practical cat से। अतः इसका सही ऑप्शन होगा B, old possums book of practical cats. इसी लेख से मैकाविटी को लिया गया है। Question number 13, who finds Macavity lazy and half sleep. किसने पाया मैकाविटी को लेजी और हाफ स्लीप, आधे नींद में सोए हुए? तो मैकाविटी को लेजी और आधे नींद में सोए हुए टी एस इलियट ने पाया। अतः इसका सही ऑप्शन होगा सी, टी एस इलियट। यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में आया हुआ है। Question number 14, Macavity the mystery cats has been taken from. Macavity the mystery cat नामक कविता कहाँ से लिया गया है? तो इसे टी एस इलियट के द्वारा रचित old possums book of practical cat से लिया गया है। तो अतः इसका सही ऑप्शन होगा B, old possums book of practical cats. यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में आ चुका है और इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं सब के सब क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ही हैं। अतः हम चाहेंगे कि आप इसे एक बार फिर से देख करके सारे क्वेश्चंस को जरूर लर्न कर लें। यदि यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thanks, take care and bye bye.